नमस्कार दोस्तों, मैं विवेक सिंह PCS Mantra से एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं अपने वीडियो लेक्चर सीरीज में। तो जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था, आज से Zoology स्टार्ट कर रहा हूं और ऑप्शनल्स में जहां तक यूपी पीसीएस के ऑप्शनल का सवाल है, Zoology और बॉटनी में देखूंगा। हालांकि और सब्जेक्ट भी सारे जीएस के सब्जेक्ट पढ़ाता हूं मैं, बट मेंस के ऑप्शनल के लिहाज से उतनी पकड़ नहीं है मेरी और कोई चीज़ परफेक्ट नहीं है उसको मैं नहीं छूता हूँ। बाकी टीचर्स भी हैं जो अपने अपने ऑप्शनल देखेंगे और हमारी कोशिश यही है कि एक आदर्श जो हमारा जो लक्ष्य है वो यही है कि यूपी पीसीएस के syllabus में जितने भी ऑप्शनल सब्जेक्ट हैं उनको अधिकाधिक कवर किया जाए ताकि पूरा एक कंप्लीट पैकेज हो एक छत के नीचे। खैर, Zoology और बॉटनी दो ऐसे विषय हैं जो मेरे काफ़ी करीब हैं। मेरी पूरी शिक्षा दीक्षा परीक्षा इन्हीं विषयों के इर्द गिर्द रही है। और हालांकि एक टच छूट गया है। 2009 में मैंने पीएचडी ज्वाइन किया था, इसी मौसम में, बरसात के मौसम में, जुलाई में। आठ साल हो गए पूरे, उतना टच नहीं रहा, लेकिन दो तीन सालों से वापस टच बना है क्योंकि मेंस वगैरह में लिख रहा हूँ ये सब सब्जेक्ट्स। लेकिन वही है कि विषय की मूल समझ कोई आपसे नहीं छीन सकता, वो ताउम्र आपके साथ रहती है। आपका ज्ञान कोई नहीं छीन सकता है, आपका जीवन छीन लेगा, आपका रुपया पैसा छीन सकता है, आपका ज्ञान कोई नहीं छीन सकता। तो आज भी उतना ही कंफर्टेबल महसूस करता हूँ इन दो विषयों के साथ जितना पहले। तो पहले Zoology स्टार्ट कर रहा हूँ, इसे कुछ चैप्टर्स हो जाएंगे, उसके बाद बॉटनी स्टार्ट करूँगा। और लेकिन मुख्य लक्ष्य वही है कि प्री के पहले जो जीएस के सब्जेक्ट्स हैं सारे, इतिहास, भूगोल, पॉलिटी, अर्थव्यवस्था जो भी है, साइंस, करंट अफेयर्स, उसको ख़त्म कर लिया जाए, या उसको कम से कम इतना ख़त्म कर ही लूँगा कि प्री निकलने में कोई डाउट ना रहे। टेक्नोलॉजी के समय में लेक्चर्स की कमी नहीं है, तमाम अच्छे अच्छे coachings, YouTube lectures, books, notes बहुत कुछ उपलब्ध हैं, लेकिन सबकी बिहाफ पे मैं बात नहीं कर सकता। अगर अपनी बात करूं तो इतना ज़रूर कह सकता हूं कि अगर आप डेली सिक्वेंशियल ये सब वीडियो हमारे देखते रहें तो यूपी पीसीएस प्री निकलने में कोई तकलीफ़ नहीं होगी आपको। और जहाँ तक मेंस का सवाल है, जीएस की वजह से आपका सिलेक्शन नहीं रुकेगा। और अगर आप बॉटनी Zoology Optional वाले हैं तो एक पूरा पैकेज ही समझिए एक छत के अंदर, ठीक है। आइए पहले syllabus समझ लेते हैं। तो देखो, Zoology में दो पेपर होंगे, paper one, paper two. Paper one morning shift में होगा, पेपर टू आफ्टरनून शिफ्ट में होगा, ठीक है। तीन घंटे का पेपर होगा आपका, रिटन, लिखित, आपको कॉपी दी जाएगी, पेपर दिया जाएगा, पेपर में जो सवाल रहेंगे वही सवाल कॉपी में भी प्रिंटेड रहेगा। जैसे किसी मान लो पेज नंबर वन पर आ, सवाल नंबर वन प्रिंटेड है, उसके बाद पर्याप्त स्पेस दिया रहेगा, एक पन्ना दो पन्ना जिस तरह से सवाल रहेगा, ठीक है। उसके बाद उतना जगह छोड़कर अगले पेज से पेज नंबर थ्री या पेज नंबर फोर पर आपका क्वेश्चन नंबर टू रहेगा। इस तरह से आठ सवाल आपके कॉपी में लिखे रहेंगे। कॉपी ब्लैंक होगी, करीब करीब ए फोर साइज की होती है जो आपका प्रिंट आउट वाला पेज होता है, ठीक है। कॉपी बहुत अच्छी होती है, प्लेन होती है, प्लेन वाइट, ठीक है। एक तरफ थोड़ा सा लाइन खींचा होता है जिसमें आप क्वेश्चन नंबर लिख सकते हैं, लेकिन 90% पोर्शन पूरा खाली होता है, उसमें आप आंसर लिखिए। And space is just enough, neither less nor more, ठीक है। पन्ने मोटे मोटे होते हैं, आप बॉल पेन या जैसे भी इंक पेन, कोई दूसरा जेल पेन जैसे भी लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, तो दो पेपर रहेंगे zoology में और हर पेपर में दो सेक्शन रहेंगे, section A, section B. Section A में चार सवाल, सेक्शन बी में चार सवाल, कुल आठ सवाल रहेंगे। इन आठ सवालों में आपको करना है केवल पाँच सवाल। पाँच से ऊपर करोगे उसका नंबर नहीं जुड़ेगा, आपका मेहनत चल जाएगा पानी में, ठीक है। कोई पाँच सवाल चुनकर आपको करना पड़ेगा। अच्छा, खास बात इसमें यह है कि जैसे कोई भी सवाल है तो उसमें एक ही टॉपिक नहीं रहता है। जनरली क्या होता है कि हर सवाल के तीन सेक्शंस होते हैं, ठीक है। हर सवाल के तीन सेक्शन होते हैं और इस तरह से आपको पाँच सवाल करने हैं तो आपको एक तरह से छोटा और बड़ा मिलाकर पंद्रह क्वेश्चन करने हैं। समझ गए आप बात को? तो एक सवाल में जो तीन पार्ट होते हैं वो जनरली क्या होता है कि तीन अलग अलग टॉपिक से होते हैं। जैसे कोई डीएनए का टॉपिक हो गया तो ज़रूरी नहीं कि सवाल नंबर चार में पूरा डीएनए ही पूछेगा, उसमें डीएनए भी पूछ सकता है, उसमें कुछ और सेल का बायोकेमिस्ट्री पूछ सकता है, कुछ भी पूछ सकता है। तो आप syllabus को इस तरह से नहीं तैयार कर सकते कि मैं फलाना चीज़ छोड़ दूं, फलाना चीज़ तैयार करूं कि पांच ही क्वेश्चन तो करने हैं, ऐसे नहीं होता है। आपको syllabus तो पूरा तैयार करना पड़ेगा, ठीक है। syllabus आपको पूरा तैयार करना पड़ेगा, वही आदर्श स्थिति है। हाँ, लेकिन ये ज़रूर है, इतना ज़रूर आप समझ के रखिए कि किसी भी कंडीशन में चाहे जैसे भी हो, आपको सेक्शन ए और सेक्शन बी से जो क्वेश्चन करने हैं वो सिक्सटी फोर्टी के रेशियो में ही करने हैं, ठीक है। या तो आप सेक्शन ए से तीन क्वेश्चन चुनोगे और सेक्शन बी से दो क्वेश्चन चुनोगे, या उल्टा।
ठीक है, सेक्शन ए से दो और सेक्शन बी से तीन। तो अपना एक आप देख लो, देखो syllabus तो प्री डिफाइंड है, आपके नोटिफिकेशन में पीसीएस का syllabus अच्छे से दिया है, प्री डिफाइंड है, उसी में से पूछेगा, उससे बाहर से कुछ नहीं आएगा। जैसे प्री का syllabus जीएस का है, उसमें कुछ नहीं लिखा है, भारतीय स्वतंत्रता इतिहास और ऐसे ऐसे भारत का इतिहास में कुछ भी पूछ देता है, कुछ डिफाइन नहीं है। लेकिन ये जो ऑप्शनल्स के सब्जेक्ट हैं मेंस के, वो प्री डिफाइंड है, एक एक चीज़ अच्छे से डिफाइंड है। तो आप पहले से चुन लो कि मान लो पेपर वन है तो पेपर वन में दो सेक्शन है, सेक्शन ए का syllabus, सेक्शन बी का syllabus. आपको कौन ज़्यादा रुचिकर है, किसमें आप पहले से जानते हैं, थोड़ा सा मेहनत कर देंगे तो अच्छे से जान जाएंगे, कौन पक्का कर लेंगे जल्द से जल्द आप उसको पहले पकड़ो, तुम उसको पहले पकड़ो और उसी में से तीन सवाल करना एग्जाम में। और जो आपका कमज़ोर वाला सेक्शन है उसको बाद में करना, उसको बाद में मतलब अपना तैयार करना, क्योंकि उसमें से तुम्हें दो ही क्वेश्चन करने हैं। हालांकि आदर्श स्थिति नहीं है, सवाल कुछ भी घुमा के पूछ देगा तो जनरली जनरली क्या होता है कि एक क्वेश्चन के जो तीन पार्ट होते हैं ना, उसमें दो ही अच्छे से आ रहे होते हैं। एक क्वेश्चन के तीनों पार्ट अच्छे से आए वो तभी होता है जब पूरा syllabus आपको सौ परसेंट तैयार हो पेपर विशेष का, ठीक है। लेकिन आदर्श स्थिति जैसी कुछ होती नहीं है, प्रैक्टिकल पहले आपको बनना चाहिए। और मेरी यही सलाह है कि पेपर विशेष का, पेपर वन हो चाहे पेपर टू हो, उसका आप देख लें कि पेपर विशेष के सेक्शन ए और सेक्शन बी में कौन आपको ज़्यादा अच्छे से आ रहा है, किसमें थोड़ा सा मेहनत करेंगे तो और अच्छे से आ जाएगा। और फिर उसको टारगेट करना है एग्जाम में कि मैं इस सेक्शन से तीन क्वेश्चन करूंगा और जो कमज़ोर है उसे दो ही करके अपना निकल लूँगा। समझ गए बात इतनी आप? जो पेपर वन का सेक्शन ए है उसमें दो ही चीज़ें हैं, कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट, ठीक है। कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट जो organism हैं वो कौन कौन से हैं, उनके कौन कौन से फाइलम्स हैं, फाइलम के अंदर उनके कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स, उनका न्यूट्रिशन, उनका लोकोमोशन, उनका रिप्रोडक्शन, उनके लार्वल फॉर्म्स, ये सब तमाम चीज़ें, ठीक है। अच्छा, कॉर्डेट क्या है, नॉन कॉर्डेट क्या है? देखो साइंस में और भी खासकर बायोलॉजी में एक किसी शब्द के पीछे एक प्रीफिक्स लगा देगा, जैसे कॉर्डेट है उसके पीछे नॉन लगा दिया तो नॉन कॉर्डेट हो गया। कैरियोट है, कैरियन है तो लगा दिया प्रो लगा दिया तो प्रो कैरियोट्स हो गया, यू लगा दिया you karyotes हो गया। पीछे कुछ जोड़ देगा, जोड़ के उसका अर्थ बदल जाता है। तो आप संधि विच्छेद करेंगे या दोनों चीज़ों का अगर आपको मतलब मालूम है तो काफ़ी अच्छे से आप पकड़ लेते हैं। पढ़ाई के दौरान हम समझेंगे बाकी लेक्चर्स में, जहाँ जहाँ ये चीज़ आएगा मैं आपको बताता जाऊँगा कि देखो इसमें ये चीज़ जोड़ा हुआ है उसका ये मतलब है, ठीक है।
बायोलॉजी बड़ा आराम से समझने की चीज़ है। मेंस का ऑप्शनल अगर आप निकाल दें या रिटर्न ही निकाल दें, मेंस का ऑप्शनल और ऐसे और हिंदी को आप निकाल दें, तो बाकी जो पोर्शन है, बाकी पोर्शन क्या है? बाकी पोर्शन प्री हो गया जो कि ऑब्जेक्टिव है, और मेंस में G S one, G S two जो वापस वो भी ऑब्जेक्टिव हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपका मेन एम जो है वो facts है, तथ्य हैं। कॉन्सेप्ट केवल उसका एक सपोर्टिंग एक्टर है, ठीक है। कॉन्सेप्ट केवल तथ्य के सपोर्ट के लिए, तथ्य को याद करने के लिए, तथ्य को समझने के लिए है, ठीक है। मेन आपका फोकस जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में रहेगा वो तथ्य पर रहेगा। लेकिन जैसे ही आपका पेपर सब्जेक्टिव हो जाता है, लिखित हो जाता है, ये जो पूरा जो खेल है पलट जाता है। अब आपको कॉन्सेप्ट ज़्यादा मजबूत करना है, तथ्य कम। यह कॉन्सेप्ट मेन प्लेयर रहेगा और तथ्य केवल सपोर्टिंग एक्टर की तरह काम करेगा। समझ गए आप? तो, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में तथ्य पर जोर देना है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको कॉन्सेप्ट पर जोर देना है, और इसलिए भी कॉन्सेप्ट पर जोर देना है कि कॉन्सेप्ट पर पकड़ आपका नहीं रहेगा तो आप चार लाइन से ऊपर लिखने में संघर्ष करने लगेंगे, आप कॉपी ही नहीं भर पाएंगे। हालांकि कॉपी भरना लक्ष्य नहीं होता है बोर्ड परीक्षा की तरह पीसीएस में, परंतु अब सामने आपके पड़ा है तीन पन्ना, चार पन्ना या तीन पेज, चार पेज, आपको आधा पेज लिख रहे हैं तो कैसे नंबर देगा एग्जामिनर आपको? लिखना तो पड़ेगा ही नहीं भाई फटाफट। तीन घंटे का पेपर है, चार लाइन लिख के आप छोड़ देंगे तो कैसे काम चलेगा? अब बायोलॉजी है तो बायोलॉजी में zoology और बॉटनी है, तो इसमें आपको तो फिगर तो बनाना ही बनाने हैं। फिगर आपको ज़बरदस्ती बना देना है, नहीं पूछेगा तभी बना देना है। कई बार तो पूछ देता है कि बस नामांकित चित्र बनाइए, कुछ भी नहीं लिखने की ज़रूरत है, तो वो तो आपको बनाना ही है। बट जनरली 99% क्वेश्चंस में चित्र बनाने का कोई न कोई जुगाड़ तो हो ही जाता है, और चित्र बनाना आसान है, और चित्र बनाते हुए कुछ भूला बिसरा रहेगा तब भी चित्र में आप वो चीज़ दिखा देंगे, ठीक है। लिखने में कहानी बनाना पड़ जाता है और कभी-कभी कठिन हो जाता है। चित्र में आप बना ही देंगे, एक दो बार देखे हैं तो आप बना देंगे, कुछ न कुछ उसका नामांकन कर ही देंगे आप, ठीक है। तो कुछ न कुछ चीज़ें तो आपके पास होनी चाहिए ना, जैसे जगह भरेंगे, कॉन्सेप्ट रहेगा तो देखिए कॉन्सेप्ट पूरे विषय में रोल प्ले करता है, कॉन्सेप्ट क्वेश्चन विशेष तक सीमित नहीं रहता है। कॉन्सेप्ट अगर है आपके पास तो एक क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट दूसरे क्वेश्चन में थोड़ा बहुत आप लिख ही सकते हैं। कैसे लिखेंगे उसको बाद में देखेंगे। खैर अच्छा, तो हम लोग syllabus देख रहे थे, कॉर्डेट नॉन कॉर्डेट समझे थे कि सेक्शन ए में कॉर्डेट नॉन कॉर्डेट रहेगा पेपर वन के। अच्छा, पेपर टू के सेक्शन बी में क्या रहेगा उसको देखते हैं। तो चार चीज़ें इसमें हैं, इकोलॉजी, इथोलॉजी, बायोस्टैट्स और इकोनॉमिक zoology. इकोलॉजी आप समझते हैं, हर तरह की चीज़ों का आपसी जो संबंध है तब तमाम तरह के जीव जंतुओं का उसको इकोलॉजी कहते हैं। डिटेल में बाद में समझेंगे, अभी मोटा मोटी समझ लेते हैं। इथोलॉजी क्या है? बिहेवियर। अब zoology की बात हो रही है तो एनिमल बिहेवियर, ठीक है। तमाम तरह के जो एनिमल्स हैं ह्यूमन के अलावा भी, उनके बिहेवियर को इसमें पढ़ेंगे हम लोग। इंसेक्ट है, हनी बी है, या कोई बड़े एनिमल हैं, शेर है, बाघ है, सबका अपना अपना बिहेवियर होता है ना। शेर क्या है? एक सामाजिक जानवर है। शेर अपने बच्चों, बीवी, जो चाचा चाची, नाना नानी सब साथ में रहते हैं, ठीक है। आ, तेंदुआ हो गया आपका, लेपर्ड हो गया, वो एकाकी रहता है, देखते नहीं आप डिस्कवरी चैनल वगैरह पर। शेर अपने पूरे परिवार के साथ रहता है, हाथी अपने पूरे परिवार के साथ रहेगा, ठीक है। हर जानवर अपने परिवार के साथ नहीं रहता है। तो अलग अलग एनिमल का अलग अलग बिहेवियर होता है, ठीक है। बायोस्टैट्स हो गया। अच्छा, यहाँ पर बायोस्टैट्स है और आपका जो मेंस में जी एस टू का जो syllabus है, जो objective papers है जी एस टू, उसमें स्टैट्स है, ठीक है। यहाँ पे बायोस्टैट्स है, उसी स्टैट्स का कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करते हुए हम बायोलॉजी में देखेंगे। बायोलॉजी में कुछ प्रॉब्लम्स रहेंगे, उसको हम, उसमें हम स्टैट्स लगाएंगे और समझेंगे, ठीक है। और इसका जो चौथा पार्ट है सेक्शन बी के syllabus का, वो है इकोनॉमिक zoology, ठीक है। ऐसे जीव जंतु, ऐसे जंतु कहना चाहिए, ऐसे जंतु जिनका इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस है, जो आर्थिकी में योगदान दे सकते हैं किसी समाज, किसी देश के, ठीक है। ये हो गया पेपर वन का syllabus. इसको डिटेल में समझते हैं, अभी मोटा मोटी देख रहे हैं हम, ठीक है। पेपर टू में वैसे ही section A, section B, section A में चार चीज़ें हैं, सेक्शन बी में तीन चीज़ें हैं। ये डायरेक्टली मैंने उठाया है आपके syllabus से ही, इसको डिटेल में समझेंगे अभी। तो सेक्शन ए में क्या है? Cell biology, genetics, evolution और सिस्टमैटिक्स, ठीक है। Cell biology आप समझते हैं, हाँ, शरीर के अंदर करोड़ों अरबों सेल्स होती हैं। हम लोग क्या हैं? मल्टी सेलुलर organism है ना, हम बहुकोशिकीय जीव हैं। कुछ जीव यूनिकोशिकीय होते हैं, सिंगल कोशिका के बने होते हैं। हम लोग मल्टी सेलुलर हैं, हमारे अंदर करोड़ों सेल्स है और सेल्स के अंदर भी तमाम चीज़ें तो होती हैं। सेल के अंदर न्यूक्लियस है, डीएनए है, आरएनए है, mitochondria, chloroplast, ribosome, Golgi body, सब कुछ तो है, प्रोटोप्लाज्म है, जीव द्रव्य है, तमाम चीज़ें हैं। तो सेल की बायोलॉजी, हमारी बायोलॉजी नहीं, हमारे अंदर जो करोड़ों अरबों सेल्स हैं, उस सेल के अंदर क्या बायोलॉजी हो रही है वो देखेंगे यहाँ पर सेल बायोलॉजी में। जेनेटिक्स आप जानते हैं, जीन, डीएनए सब समझते हैं ना। जेनेटिक्स, ठीक है, कैसे जीन्स का आपस में interaction होता है, जीन कैसे काम करता है। इवोल्यूशन, इवोल्यूशन इसमें दे दिया है। इवोल्यूशन में बेसिकली ह्यूमन का इवोल्यूशन होगा, ह्यूमन कैसे इवॉल्व किया। हम लोग क्या हैं? होमो सेपियंस सेपियंस। हमारे पहले क्या रहा होगा? होमो सेपियंस, और उसके पहले भी तमाम एक सीरीज ऑफ organisms रहे होंगे ना। हमारे इवोल्यूशन तो लाखों सालों में हुआ होगा, हमारे पीछे तमाम हमारे एंसेस्टर रहे होंगे, ठीक है। एक कहते हैं कि बंदर से हमारा इवोल्यूशन हुआ, लेकिन वो तो बहुत लंबी चीज़ हो गई। बंदर और हमारे बीच में भी तमाम तरह के कड़ियाँ हैं ना, तो उसको हम देखेंगे इवोल्यूशन पे।
सिस्टमैटिक्स हो गया, बाद में समझेंगे इसको क्या है। और इस सेक्शन ए की बात हो गई, चार चीज़ें इसमें हैं, cell biology, genetics, evolution, systematics. हाँ, इसमें से आपको दो क्वेश्चन या तो तीन क्वेश्चन, मिनिमम दो क्वेश्चन, अधिकतम तीन क्वेश्चन करने हैं। सेक्शन बी में तीन चीज़ें हैं, बायोकेमिस्ट्री, फिजियोलॉजी, डेवलपमेंटल बायोलॉजी। किसी भी जंतु का पैदा होने से पहले भ्रूणीय अवस्था में किस तरह से डेवलपमेंट हुआ, कैसे स्पर्म और ओवम मिलकर जाइगोट बनाए, जाइगोट से आपका जो भ्रूणीय अवस्था सारी हैं वो सब डेवलपमेंटल बायोलॉजी में देखेंगे हम। अब समझते हैं इनको थोड़ा सा डिटेल में, syllabus का मतलब क्या है। तो पूरी zoology के syllabus का जो निचोड़ है वो इस एक स्लाइड में मैंने बता दिया है, ठीक है। सेक्शन ए में क्या है कि तमाम तरह के organisms हैं, आपको बताया ना, कॉर्डेटा है और नॉन कॉर्डेटा है। पेपर zoology के पेपर वन के सेक्शन ए में क्या है, आधे पेपर में क्या है, organisms हैं, कॉर्डेटा और नॉन कॉर्डेटा हैं, ठीक है। इसमें तरह तरह के जीव जंतु हैं, ठीक है। सेक्शन बी में क्या है कि उन्हीं जीव जंतुओं का आपस में interaction है, उनका बिहेवियर है, उनका इकोलॉजी है या इथोलॉजी है, बताया था ना, इकोलॉजी है। सेक्शन बी में क्या है, इकोलॉजी, इथोलॉजी, समझ गए आप। तो सेक्शन ए में जो जंतु हैं तमाम तरह के, सेक्शन बी में प्रकृति में उनका बिहेवियर, उनका आपसी interaction, यही सब समझना है, बायोस्टैट्स, ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। अब पेपर टू में आ जाते हैं। आपको बताया ना कि शरीर के अंदर लाखों करोड़ों अरबों सेल्स हैं, हाँ, और हर सेल माइक्रोस्कोपिक है, ठीक है। दुनिया की अधिकांश जो सेल्स हैं वो माइक्रोस्कोपिक होती हैं, उनको नंगी आंखों से नहीं देख सकते आप, किसी मशीन या माइक्रोस्कोप की सहायता से ही देख सकते हैं। सेल हो गया, ठीक है। तो अब सेक्शन बी में क्या है, उस सेल के अंदर तमाम चीज़ें हैं, न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर डीएनए है, आरएनए है, प्रोटीन है, न्यूक्लियस के बाहर और सेल के अंदर ही आपका प्रोटोप्लाज्म है, प्रोटोप्लाज्म के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया, आपका क्लोरोप्लास्ट, गोल्गी बॉडी, राइबोसोम, तमाम चीज़ें हैं, ठीक है। वैक्यूल्स है, सेल का सेल मेम्ब्रेन है, सेल का सेल वॉल है, ठीक है। तो सेल के अंदर जो चीज़ें हैं उनका interaction देखेंगे। और किसमें आ रहा था, बायोकेमिस्ट्री था ना, फिजियोलॉजी, ये सब चीज़ें थी ना उसमें। तो आप मोटा मोटी syllabus को समझे। पेपर ए में पेपर वन में क्या है, पेपर वन में सेक्शन ए और सेक्शन बी में क्या है। सेक्शन वन में organisms हैं और सेक्शन बी में उन्हीं organism का आपस में कैसे इंटरेक्ट करते हैं, क्या उनका बिहेवियर है आपस में, वो चीज़ देखेंगे। और पेपर टू में सूक्ष्म लेवल पर आ जाता है। पेपर वन एक तरह से मैक्रो लेवल पर है, बड़े स्तर पर है, पेपर टू माइक्रो लेवल पर है, सूक्ष्म स्तर पर आ जाता है। एक organism के अंदर जो करोड़ों सेल्स हैं, अब सेल की बात कर रहा है पेपर टू में, cell और सेल के अंदर का interaction. अब पेपर वन में क्या था? organism और उनके बीच का interaction. पेपर टू में सेल और उनके बीच का interaction. आप समझ गए पूरा syllabus. अब इसको डिटेल में देखते हैं कि वो organisms कौन-कौन से हैं, उनके interaction में हमारे syllabus में क्या-क्या चीज़ें हैं, ये देखते हैं। तो सेक्शन ए की बात करते हैं, कॉर्डेटा और नॉन कॉर्डेटा। इसका डिटेल में syllabus दिया है, कुल चौदह सेक्शन हैं इसमें, ठीक है, जनरल सर्वे से लेकर मैमल्स तक। और सेक्शन बी में जैसा कि बताया, इकोलॉजी, इथोलॉजी। इकोलॉजी मतलब उनका आपस में नेचर में interaction, इथोलॉजी मतलब उनके बिहेवियर, बायोस्टैट्स और उनका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है उन जीव जंतुओं का। उन जीव जंतुओं मतलब वही नॉन कॉर्डेट और कॉर्डेट्स, ठीक है। अच्छा, तो शुरू से देखते हैं। जनरल सर्वे पहले दिया है, क्लासिफिकेशन, जो कॉर्डेट हैं तरह तरह के, तरह तरह के नॉन कॉर्डेट हैं, उनका वर्गीकरण किस तरह से करते हैं, और जो वर्गीकरण करके अलग-अलग फाइलम्स होंगे उन फाइलम के बीच में क्या interaction होगा। अब ऐसा होता है ना कि अगला वाला फाइनल पिछले वाले से ज़्यादा एडवांस होगा, उसी से इवॉल्व हुआ रहेगा, ऐसा कुछ फीचर्स रहेंगे, तो आपस में कोई ना कोई संबंध जरूर रहता है। कोई भी चीज़ नेचर में आप समझ लें अच्छे से कि नेचर में कोई चीज़ एब्रप्ट नहीं होती है जनरली, ठीक है। तब म्यूटेशन ही ऐसी चीज़ है जो एब्रप्टली होती है, कोई चीज़ एब्रप्ट नहीं होती है, एक उसका सीक्वेंस होता है, एक कड़ी होती है बीच बीच में ज़रूर। तो इसीलिए लिखा है ना कि classification of chordate and non chordates and inter relationship. एक होता है इंटर, एक होता है इंट्रा। इंटर मतलब दो चीज़ों के बीच, इंट्रा मतलब एक ही चीज़ के अंदर, तो इंटर लिखा है मतलब दो चीज़ों के बीच। Inter relationship of various phyla, दो फाइला या दो से अधिक फाइलम के बीच में इंटरेक्शंस इस तरह से है। ये देखेंगे जनरल सर्वे में, इसी में से क्वेश्चन आ जाएगा। कहाँ क्वेश्चन आएगा? Zoology के पेपर वन के सेक्शन ए में। अच्छा, इसमें दूसरा क्या है? दूसरा प्रोटोजोआ, तीसरा पोरीफेरा, चौथा निडेरिया। अब देखिए ठीक से स्पेलिंग भी नहीं लिखे हैं, यही इनकी हालत है। हाँ, पब्लिक कमीशन राज्य वालों की स्पेलिंग भी नहीं लिख पा रहे हैं syllabus में। तो प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, निडेरिया, चौथा हेलमिन्थीज, सॉरी पांचवा हेलमिन्थीज, छठवां एनिलिडा, सातवां आर्थ्रोपोडा, आठवां मोलस्का, नौवां इकाइनोडर्मेटा। ये जो प्रोटोजोआ से लेकर इकाइनोडर्मेटा मैंने पढ़ा ना, ये सारे नॉन कॉर्डेट्स हैं। इनके जीवन के किसी भी स्टेज में नोटोकार्ड नहीं था शरीर में। कॉर्डेट किसे कहते हैं? जिसके शरीर में जीवन के किसी न किसी स्टेज में, जरूरी नहीं कि पैदा होने के बाद ही, जीवन भ्रूणी अवस्था में भी कभी न कभी नोटोकार्ड रहा हो, उसको बोलते हैं कॉर्डेट। जिसके में नहीं रहा हो तो नॉन कॉर्डेट। तो Porifera, sorry protozoa, Porifera, Cnidaria, Helminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, इनके शरीर में कभी भी नोटोकार्ड नहीं था। ये सब सारे नॉन कॉर्डेट्स हैं। उसके बाद कॉर्डेटा की बात करता है।
कॉर्डेटा में ओरिजिन बात करता है लंग फिशेस का, और ओरिजिन की बात करता है टेट्रापोड्स का। टेट्रा मतलब चार, पॉड्स मतलब पैर, चार पैर वाले जंतुओं का इसमें अध्ययन किया जाएगा और ऐसी मछलियों का अध्ययन किया जाएगा जिसके अंदर फेफड़े थे। आज तो नहीं है ना, मछली में क्या होता है, गिल्स होता है ना, गिल्स से अपना श्वसन ले करती है, हाँ, लेकिन शुरुआती में लंग फिशेस थी जिनके अंदर फेफड़े थे हमारी तरह, ठीक है। तो कॉर्डेटा में शुरुआती में यही चीज़ का अध्ययन करना पड़ेगा हमें कि लंग फिशेस का कैसे ओरिजिन हुआ और टेट्रापोड्स का कैसे ओरिजिन हुआ, ये सब पढ़ लेंगे। उसके बाद एम्फीबिया, एम्फीबिया मतलब उभयचर, पानी और स्थल पर दोनों जगह पर रह सकते हैं, जैसे मेढक हो गया, ठीक है, मेढक हो गया, मगरमच्छ हो गया, ये सब क्या है, एम्फीबिया है ना। तो इसमें नियोटनी एंड पेरेंटल केयर देखेंगे, कैसे अपने बच्चों का पेरेंट केयर करते हैं, माता पिता कैसे केयर करते हैं। रेप्टिलिया, इसमें सांप वगैरह आ गए, ठीक है, उनके जो, जो खोपड़ी है, जो उनका स्कल है, उसका टाइप्स पूछ देता है। लास्ट ईयर zoology में यही पूछ दिया था, लास्ट ईयर मतलब 2016 के मेंस में रेप्टिलिया में स्कल टाइप्स पूछ दिया था। तो चार तरह के स्कल सब प्री डिफाइंड है, है ना, काफ़ी प्रेडिक्टेबल syllabus है, सब प्री डिफाइंड है। चार तरह के स्कल्स हैं और इसी में डायनासोर्स, ठीक है, डायनासोर्स आप जानते हैं जुरासिक में हाँ सबसे ज़्यादा प्रोलिफरेट किया डायनासोर्स। उसके बाद कुछ ऐसी घटना हुई पृथ्वी पर जिससे अचानक इतने भारी भरकम जानवर जो पूरी दुनिया भर में फैले हुए थे, जल थल आपके आकाश, देखते हैं ना पिक्चरों में आप जुरासिक पार्क पिक्चरों में सीरीज में उसके हर तरह के थे ना, छोटे से लेके बड़े तक, उड़ने वाले, पानी में रहने वाले, ज़मीन पर, इतने भारी जानवर अचानक से गायब हो गए। तो जुरासिक में इनका चरमोत्कर्ष था और ट्रायजिक में इनका एक्सटेंशन हो गया डायनासोर्स का। तो ये सब समझेंगे हम। एप्स, एप्स मतलब चिड़ी, चिड़िया, ठीक है ना, पक्षी, पक्षी। Origin and aerial adaptations and migrations, ठीक है, उनको हवा में उड़ने के लिए उनके शरीर में किस तरह से एडाप्टेशंस हुआ है। एरियल मतलब हवाई, माइग्रेशन किस तरह से माइग्रेट करते हैं। एक देखते हैं ना अपने दे, अपने देश में आते हैं तरह तरह के पक्षी, साइबेरियाई पक्षी और अन्य पक्षी विदेशों से उड़कर साइबेरिया से आते हैं इतना दूर से, तो उनका माइग्रेशन होता है। क्यों होता है, कैसे होता है, समझेंगे। फ्लाइटलेट्स बर्ड्स हैं, ठीक है, ऐसे बर्ड्स जो उड़ नहीं सकते, ठीक है, उनके बारे में बातें करेंगे। फिर लास्ट में मैमल्स, मैमल्स मतलब हम लोग, जिसमें मैमरी ग्लैंड्स हैं और बाकी भी फीचर्स हैं। मैमल्स में दो हैं, प्रोटोथेरिया और मेटाथेरिया। आपको बताया ना, हर चीज़ में बायोलॉजी में आपको प्रीफिक्स दिखेगा। अब थेरिया है, थेरिया में प्रोटो लगा दिया और थेरिया में मेटा लगा दिया। प्रोटो क्या मतलब है, मेटा क्या मतलब है, थेरिया क्या मतलब है, बाद में समझेंगे। स्किन डेरिवेटिव्स, अब यूथेरिया, हम लोग क्या हैं, यूथेरिया है।
हम लोग क्या हैं, यूथेरिया हैं, और हमारे स्किन का तरह तरह का मॉडिफिकेशन है, उनका डेरिवेटिव्स है, ये सब समझेंगे हम मैमल्स में। ठीक है, तो एक सरसरी निगाह से हमने देख लिया zoology के पेपर वन का सेक्शन ए, जिसमें से आपको दो, न्यूनतम दो या अधिकतम तीन सवाल करने हैं। तो अपना ये चुन लेना आप कि भाई हमें ये अच्छा लग रहा है तो मैं इसमें से तीन क्वेश्चन का टारगेट बनाऊंगा और इसको पूरा तैयार करूंगा। ठीक है, तो ऐसे आपको एक डिसीजन लेना पड़ेगा। अभी अभी वो डिसीजन मत लीजिए, अभी पढ़िए आप अच्छे से, अभी अच्छे से पढ़िए कि आदर्श तरीके से पूरा syllabus ही कंप्लीट हो जाए आपका, वो आपको जुगाड़ लगाने की ज़रूरत ही ना पड़े। खैर, सेक्शन बी देखते हैं, zoology का पेपर वन का section B, ecology, ethology, biosphere, economic. Ecology में क्या है, abiotic and biotic factors. Factor दो, दो तरह के होते हैं, जैविक और अजैविक। ठीक है, अजैविक में क्या हो गया, एबायोटिक में क्या हो गया, इसमें जीवन नहीं है। ए मतलब नहीं, ए मतलब एब्सेंट हो गया ना, ए मतलब नहीं, बायोटिक मतलब जो जो जीवित चीज़ है। ठीक है, पानी हो गया, हवा हो गया, सब एबायोटिक फैक्टर ही तो हो गया। और बायोटिक फैक्टर में तरह तरह के जीव जंतु, पौधे, बैक्टीरिया, फंजाई, ये सब हो गए। इनका आपस में किस तरह से interaction हो रहा है, inter and intra specific relations. Inter मतलब दो चीज़ों के बीच में, इंट्रा मतलब उसी चीज़ के अंदर, स्पेसिफिक अलग अलग स्पीसीज, एक ही स्पीसीज के तमाम, जैसे हम लोग क्या है, एक स्पीसीज है, मानव क्या है, एक स्पीसीज है, मैं हो गया, चंदू हो गया, मंदू हो गया, पप्पू हो गया, लल्लू हो गया, इनके बीच में जो interaction होगा वो क्या होगा, इंट्रा स्पेसिफिक, क्योंकि होमो सैपियंस सैपियंस के स्पीसीज के अंदर ही जो organism है, अंदर ही जो उनका पॉपुलेशन है, अंदर ही जो जीव हैं, उनका जो अगर अध्ययन करेंगे तो इंट्रा बोलेंगे। लेकिन हमारे और शेर के बीच में अध्ययन करना हो तो क्या बोलेंगे, इंटर, दो अलग अलग स्पीसीज के बीच में। इकोलॉजिकल सक्सेशन, इकोलॉजी में किस तरह से चीज़ें एक के बाद एक आती हैं, सब बोलते हैं, क्या बोलते हैं, सक्सेशन। कोई आज जंगल है, वन है, तो पहले से तो पेड़ नहीं था ना, पहले किस तरह से स्टेजेस होते हैं, हाँ, पहले लाइकेन आता है, मॉस आता है, क्या आता है, कैसे फिर बड़े बड़े पेड़ उससे आगे बढ़ते हैं, तो एक सक्सेशन होता है, उसको समझेंगे हम। डिफरेंट टाइप्स ऑफ बायोम्स, जैसे टुंड्रा हो गया, टैगा हो गया, सब क्या है, बायोम से। बायोम बहुत बड़ा बड़ा होता है, कई कई देशों तक भी फैल सकता है। तो दुनिया में बहुत ही कम गिने चुने बायोम्स होते हैं। डिफरेंट टाइप्स ऑफ बायोम को देखेंगे हम। बायो जियो केमिकल साइकिल्स, उसमें carbon cycle, nitrogen cycle, sulphur cycle, phosphorus cycles, इन सब मिनरल्स का कैसे साइकिल्स चलता है नेचर में, उसको हम देखेंगे। फूड वेब देखेंगे, ठीक है, खाद्य जाल, कोई चीज़ ना एक जानवर दूसरे को खाता है ना, हम लोग पौधा खा रहे हैं, हमको कोई और खा ले रहा है, ठीक है, हमें तो कोई और नहीं खाता खाता, बट अलग अलग ट्रॉफिक लेवल्स होते हैं और सारे ट्रॉफिक लेवल्स को मिलाकर एक फूड चेन और फूड वेब बन जाता है। यहाँ पर फूड वेब की बात किया है, फूड चेन मुझे नहीं दिख रहा है syllabus में, तो फूड वेब है लेकिन उसमें फूड चेन भी इंक्लूड हो जाएगा। Food web includes food chains, okay.
ओजोन लेयर, बायोस्फीयर, अब यही चीज़ें आपके बॉटनी में भी दिखेंगी। इन्वायरमेंट का पोर्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। इन्वायरमेंट बॉटनी zoology में तो दिखेगा, देखा आपको प्री मेंस के आपके जीएस और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी दिख जाएगा, तो अच्छा है। खैर, तो ozone layer, biosphere, pollution, pollution किसका? एयर, वाटर, लैंड, ठीक है, तीन चीज़ों का पोल्यूशन। रेडियो एक्टिव पोल्यूशन की बात नहीं किया है यहाँ पर, ठीक है, एयर वाटर लैंड तक सीमित रहेंगे हम। इथोलॉजी बताया ना, बिहेवियर, एनिमल्स का behaviour, types of animal behaviour, अलग अलग तरह के एनिमल रहेंगे, उनके अलग अलग टाइप्स क्या हैं, बायोलॉजिकल रिदम क्या है, ठीक है, रिदम होता है ना, एक बायोलॉजिकल क्लॉक होता है, चौबीस घंटे का क्लॉक होता है हमारे शरीर के अंदर, सोने का उठने का एक साइकिल होता है, हार्मोनल रेगुलेशन होता है उसका, कैसे हमारे में और अन्य जानवरों में किस तरह से रेगुलेशन होता है, कैसे बायोलॉजिकल रिदम, कैसे एक जो बायोलॉजिकल organism है कैसे एक रिदम से चलता है उसका शरीर, उसको हम समझेंगे। बायोस्टैट्स, इसमें सैम्पलिंग मेथड, किसी चीज़ का बायोलॉजिकल एस्टिमेशन करना हो, साइंटिफिक उसका इवेल्युएशन करना हो, परीक्षण करना हो, तो एक सैंपल से स्टार्ट करते हैं ना, एक सैंपल ले लेंगे, एक सिग्निफिकेंट और उचित सैंपल होना चाहिए, वहाँ से हम आगे बढ़ते हैं। तो वो सैंपल लेने का कितने तरीके हैं उसको हम सैम्पलिंग मेथड्स में समझेंगे। Frequency distribution and measures of central tendency, standard deviation, सब बायोस्टैट्स में सब देखेंगे। यही सब शब्द आपके ना जो chi square test, T test, यही सब जो टर्म्स हैं आपके उसमें भी आएंगे। किसमें? मेंस के जी एस टू के syllabus में, जो कि objective papers है, ठीक है। तो ये ज़रूरी है समझना इसको। उसके बाद लास्ट में आ जाता है इकोनॉमिक zoology. इसमें क्या है? इंसेक्ट पेस्ट ऑफ क्रॉप्स। क्रॉप में क्या क्या है? पैडी, ग्राम, शुगर केन, धान, चना और गन्ने के जो फसल है उसमें तमाम तरह के जो कीड़े मकोड़े हैं जिनको नुकसान पहुंचा पहुंचाते हैं उनका अध्ययन करेंगे। तो इनको जो नुकसान पहुंचाते हैं उनका अध्ययन करेंगे। और जो हम ग्रेन रख दिए हैं, रखते हैं ना, धान हो गया जैसे मान लो, तो उसको सटक के रख देते हैं, धान का कूट कर चावल बना लेते हैं, लेकिन धान जो मतलब भूसी सहित है, पूरा धान है, उसको हम अगले सीजन में बुआई के लिए रख लेते हैं। लेकिन रख लेंगे तो उसमें कुछ कीड़े मकोड़े, चूहे मुहे तो रहते ही हैं, बाकी भी जो पेस्ट होते हैं छोटे छोटे, ठीक है, वो उनको नुकसान पहुंचाते हैं। तो इकट्ठा किए गए ग्रेन्स का कौन से पेस्ट हैं, जो खेत में लगे हैं क्रॉप्स, उनके कौन से पेस्ट हैं, ये सब समझेंगे। एग्रीकल्चर की भी बात किया है इसमें, सेरिकल्चर, सेरिकल्चर मतलब रेशम कीट पालन, ठीक है, रेशम के जो कीड़े होते हैं वो सब सेरिकल्चर में आते हैं। लैक कल्चर, लैक होता है ना लाख, लाख बोलते हैं ना हिंदी में, इंग्लिश में lac, L A C, lac culture, pisciculture, oyster culture, सब समझेंगे।
ये कंप्लीट हो गया है। हमने पहले माइक्रोस्कोपिक लेवल पर समझा syllabus को पेपर वन के, फिर ये डिटेल में समझ लिया। तो एक बार फिर से जल्दी से समराइज कर देता हूँ पेपर वन के syllabus में क्या है। पेपर वन में section A, section B, section A में कॉर्डेट नॉन कॉर्डेट organisms हैं और सेक्शन बी में उन्हीं organisms का आपस में इंटरेक्शंस है। ठीक, बढ़ते हैं zoology के पेपर टू, मतलब आपके आफ्टरनून सेशन वाले पेपर में। ठीक है, तो आपको बताया ना पहले कि पेपर वन में क्या है कि तरह तरह के बड़े बड़े organisms हैं और organisms का आपस में इंटरेक्शंस। और पेपर टू क्या है, पेपर टू पूरी तरह से माइक्रो लेवल पर है, सूक्ष्म स्तर पर आ जाता है। पेपर वन में organism की बात कर रहा था और पेपर टू में क्या बात कर रहा है, पेपर टू में बात कर रहा है organism के अंदर जो लाखों करोड़ों अरबों सेल्स हैं उन सेल्स की बात कर रहा है, न्यूनतम सेल से स्टार्ट कर रहा है। और पेपर वन में क्या कर रहा था, सीधे organism से ही स्टार्ट कर रहा था। इसको आप समझ रहे हैं बात को, ये, ये पूरी थीम है पूरी zoology के पेपर की आपकी। ठीक है, आपके पूरे सिलेक्शन की पूरी थीम है, इंपॉर्टेंट है, जिसको आप दिमाग से नहीं निकालना कि पेपर वन में मैक्रो लेवल पर बात कर रहा है, पेपर टू में माइक्रो लेवल पर बात कर रहा है। यहाँ पर सेल से बात स्टार्ट करता है, सेक्शन ए में सेल की बात करेगा, सेक्शन बी में उन सेल के अंदर interaction की बात करेगा। अच्छा, तो सेल की बात करेगा तो क्या क्या बात करेगा, उसमें तीन तरह की बात कर रहा है। सेल बायोलॉजी, सेल की बायोलॉजी किस तरह से है, जेनेटिक्स क्या है, इवोल्यूशन, सिस्टमैटिक्स। अब इसको अच्छे से समझते हैं कि सेल बायोलॉजी में क्या है। तो सेल मेम्ब्रेन, आप जानते हैं कि पौधा हो चाहे जंतु हो चाहे बैक्टीरिया हो, ठीक है, चाहे फंजाई हो, सेल के बाहर एक सेल मेम्ब्रेन रहेगा, एक आवरण रहेगा, एक भित्ति, सॉरी एक आवरण रहेगा, भित्ति तो बोल देते हैं सेल वॉल को, एक आवरण रहेगा, उसको बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन। सेल मेम्ब्रेन के बाहर क्या हो सकता है, सेल वॉल हो सकता है। ठीक है, सेल वॉल केवल पाया जाता है पौधों में, जंतु में सेल वॉल नहीं पाया जाता, ये आपको याद होना चाहिए। केवल पौधा में ही सेल मेम्ब्रेन के बाहर सेल वॉल होता है, जंतु में नहीं होता। खैर, सेल वॉल की बात यहाँ नहीं कर रहा है, सेल मेम्ब्रेन हो गया। Active transport and sodium potassium ATP, ATPase pump, cell membrane के अंदर बाहर किस तरह से तमाम चीज़ों का ट्रांसपोर्ट होता है उसको इसमें समझेंगे। माइटोकॉन्ड्रिया, तो सेल के अंदर बताया ना, सेल के अंदर तमाम तरह के ऑर्गेनल्स होते हैं, छोटे छोटे ऑर्गेनल्स होते हैं। सेल तो खुद ही पहले से ही छोटा है, माइक्रोस्कोपिक है, उसको नंगी आंख से देख ही नहीं सकते हम, और उसके अंदर भी उससे भी छोटे छोटे चीज़ें हैं, समझिए कितनी माइन्यूट लेवल पर चीज़ें हैं शरीर के अंदर। तो सेल के अंदर क्या है, mitochondria, Golgi body, endoplasmic reticulum, ribosome, lysosomes, ठीक है, ये सब ऑर्गेनल्स के बारे में हम अच्छे से, इनमें टिप्पणी अक्सर पूछ देता है कि write a short notes on mitochondria, write a short note on ribosome, differentiate between seventy S and eighty S ribosome, write short note on functions of lysosome, ठीक है, ऐसे ही पूछ देता है। बहुत प्रेडिक्टेबल है। मैं आपको एक लिस्ट दे दूंगा पिछले कई सालों में आए हुए क्वेश्चंस का, और उस लिस्ट में ये भी रहेगा, मैंने बताया पहले भी दिया था लिस्ट, लेकिन अभी सिस्टमेटिक शुरू कर रहा हूँ सब चीज़ें तो अच्छे से दे दूँगा फिर से। आ, उसमें तमाम चीज़ें तीन तीन चार चार पाँच पाँच बार आई हुई हैं। मैं ये नहीं कहता कि हमारा हमेशा रिपीट ही करेगा, बट चूँकि syllabus फिक्स है तो काफ़ी कुछ समझा जा सकता है। हम्म, परंपरागत papers होते हैं, बहुत डायनेमिक पेपर नहीं बनाते हैं zoology बॉटनी के, ठीक है। अच्छा, तो cell मेम्ब्रेन देख लिया, उसके ऑर्गेनल्स देख लिया, फिर क्या है उनका ट्रांसपोर्ट देख लिया, फिर cell डिवीजन है, mitotic, spindle and chromosome movements and meiosis. तो दो तरह के मेन cell डिवीजन होते हैं ना, माइटोसिस और मियोसिस, इनको समझेंगे हम। क्रोमोसोम मैपिंग, क्रोमोसोम cell के अंदर क्या है, डीएनए है, डीएनए के अंदर क्या है, आई एम सॉरी, cell के अंदर क्या है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर डीएनए आरएनए प्रोटीन हो गया, ठीक है। तो डीएनए से ही आपका जीन बनता है या डीएनए आरएनए प्रोटीन के कॉम्बिनेशन से जीन बनता है, ठीक है। तो, आ, तो cell के अंदर क्या है, cell के अंदर न्यूक्लियस है, उसके अंदर डीएनए आरएनए प्रोटीन्स हैं, ठीक है। क्रोमोसोम, क्रोमोसोम बेसिकली क्या है, क्रोमोसोम डीएनए आरएनए प्रोटीन का एक तरह से कॉम्प्लेक्स है, है ना, कॉम्प्लेक्स है। तो क्रोमोसोम को किस तरह से मैप बनाते हैं, किस तरह से उसको अरेंज करते हैं अलग अलग साइज शेप करेक्टर के अनुसार, तो क्रोमोसोम मैपिंग में देखेंगे। जीन क्या है, जीन का कॉन्सेप्ट क्या है, जीन का फंक्शन क्या है, ये समझेंगे। वाटसन क्रिक जो साइंटिस्ट थे, उन्होंने डीएनए का शुरुआती में मॉडल दिया था कि डीएनए का ये स्ट्रक्चर होता है, डीएनए की ये साइज होती है, इतनी लंबाई इतनी चौड़ाई होती है, डीएनए के फीचर्स होते हैं, उस मॉडल को समझेंगे हम। जेनेटिक कोड, प्रोटीन सिंथेसिस, एक जीन्स का एक कोड होता है, उसी कोड के अनुसार ही प्रोटीन का सिंथेसिस होता है। एक्चुअली अमीनो एसिड का सिंथेसिस होता है, अमीनो एसिड आपस में जुड़ जुड़ कर प्रोटीन बनाते हैं। अमीनो एसिड क्या है? Amino acid the smallest unit of a protein, ठीक है। तो जेनेटिक कोड, उस कोड की सहायता से कैसे प्रोटीन का सिंथेसिस होता है, इसको समझेंगे। Sex chromosome and sex determination, chromosome कई तरह के होते हैं, ऑटोजोम्स, एलोजोम्स, एलोजोम को बोलते हैं सेक्स क्रोमोजोम्स, हाँ ठीक है। हमारे शरीर के अंदर क्या है, छियालीस क्रोमोजोम है, इसमें चौवालीस क्या है, ऑटोजोम्स हैं, दो क्या है, सेक्स क्रोमोजोम्स हैं। तो सेक्स क्रोमोजोम और उनका डिटर्मिनेशन कैसे डिटरमाइन होता है सेक्स, ठीक है, ये पढ़ेंगे। तो ये सारा आ गया किसमें, cell बायोलॉजी। cell बायोलॉजी को और क्या बोलते हैं, साइटोलॉजी, साइटोलॉजी, ठीक है। दूसरा इसमें सेक्शन में तीन चीज़ें हैं, cell बायोलॉजी, जेनेटिक्स और इवोल्यूशन। अब दूसरा देखते हैं जेनेटिक्स। तो मेंडेलियन लॉ ऑफ इनहेरिटेंस, कोई भी करेक्टर, कोई भी ट्रेट एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में कैसे जाता है, उसके लिए मेंडल नामक व्यक्ति ने कुछ लॉज दिए थे उसको हम इसमें देखेंगे। रिकॉम्बिनेशन लिंकेज, लिंकेज मैप्स, ऊपर था ना क्रोमोसोम मैप्स, यहाँ पर लिंकेज मैप है, क्या है बाद में समझेंगे। मल्टीपल एलील्स, जनरली एक ट्रेट के दो ही एलील होते हैं, ए और बी या एक्स और वाई, लेकिन किसी किसी ट्रेट के, किसी किसी लक्षण के एक से, सॉरी दो से ज़्यादा एलील्स होते हैं, उसके बोलते हैं मल्टीपल एलील्स। मल्टीपल मतलब दो से ज़्यादा यहाँ पर है। म्यूटेशन, म्यूटेशन कैसे होता है? नेचुरल होता है, प्रकृति में अपने ही तरीके से चलता है, या इंड्यूस्ड, उसे किसी केमिकल के साथ उसे इंड्यूस कर सकते हैं। हम कहते हैं ना कि ओजोन क्षरण को रोकना है, तो क्यों रोकना है भाई? ओजोन क्षरण को इसलिए रोकना है कि ओजोन अगर लेयर नहीं रहेगी हमारे वायुमंडल में तो जो सूर्य की हानिकारक अल्ट्रावायलेट लाइट है वो सीधे नीचे आ जाएगी और यहाँ पे सब तमाम तरह के जीव जंतु पौधे जो सारे हैं उनके डीएनए को डैमेज कर देगा यूवी लाइट। यूवी लाइट क्या कर देगा? क्यों खतरा है उसे? क्या हो जाएगा उससे? हमारा डीएनए डैमेज हो जाएगा और हमारा जीवन खतरे में पड़ जाएगा, सारी सृष्टि का जो, जो जीवन ही है सारा खतरे में पड़ जाएगा। तो वही है। तो अगर आप केमिकल मेथड से या यूवी मेथड से अगर इंड्यूस कराएँगे ज़बरदस्ती ना, तो डीएनए खराब हो जाएगा। ठीक है, नेचुरल तरीके से भी डीएनए खराब हो सकता है और केमिकल या किसी आर्टिफिशियल तरीके से भी डीएनए खराब हो सकता है। वही चीज़ समझेंगे इसमें कि वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिससे डीएनए में म्यूटेशन हो जा रहा है। ठीक है, आ, कहाँ थे हम लोग? हाँ, म्यूटेशन, म्यूटेशन इसमें नेचुरल इंड्यूस्ड है। Mutation and evolution, chromosome number and form structural rearrangements. Chromosome का किस तरह से रीअरेंजमेंट होता है, क्रोमोसोम होता है ना एक शॉर्ट आर्म एक लॉन्ग आर्म, उसको तरह तरह से रीअरेंज उसको करके देखेंगे किस तरह से रीअरेंजमेंट हो सकता है। Polyploidy, regulation of gene expression, gene है, जीन का सारा पोर्शन हमेशा एक्सप्रेस नहीं होता है, जीन में दो पोर्शन होते हैं, यूक्रोमेटिन, हेट्रोक्रोमेटिन। यूक्रोमेटिन ही एक्सप्रेस होता है, हेट्रोक्रोमेटिन छिपा होता है, लेकिन एक ही organism में अलग-अलग समय पर डीएनए जीन का अलग-अलग पोर्शन एक्सप्रेस होता है ज़रूरत के अनुसार, जैसा फंक्शन का रिक्वायरमेंट रहेगा वैसा उसका स्ट्रक्चर रहेगा। तो जीन एक्सप्रेशन में वो चीज़ देखेंगे किस तरह से एक्सप्रेशन होता है, कौन चीज़ कब एक्सप्रेस नहीं होती है, कब होती है। और एक प्रोकैरियोट और यूकैरियोट दोनों में देखेंगे। आपको देखिए फिर से आ गया ना, कैरियन के पीछे प्रो लगा दिया और कैरियोट्स के पीछे यू लगा दिया। प्रो मतलब पुराना प्रिमिटिव टाइप का, यू मतलब ट्रू, ट्रू कैरियन। ऐसे organism, ऐसे जीव जंतु जिसके अंदर जो कैरियन है वो ट्रू है, जो कैरियन है वो उसमें सारे फीचर्स हैं कैरियन के। कैरियन मतलब न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के क्या फीचर होते हैं आपको पता है ना, एक शरीर के अंदर लाखों करोड़ों अरबों सेल्स, और सेल्स के अंदर न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस के अंदर क्या है, डीएनए, आरएनए, प्रोटीन। लेकिन न्यूक्लियस का कुछ फीचर होता है, जैसे सेल का एक मेम्ब्रेन होता है, जैसे सेल का एक आवरण होता है, वैसे सेल के अंदर जो छोटा सा न्यूक्लियस है उसका भी एक आवरण होता है, उसका भी एक न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है, उसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर छेद होते हैं, छोटे छोटे पोर्स होते हैं, ठीक है। तो ये सब फीचर्स हैं कि नहीं है, अब या फीचर हैं न्यूक्लियस में या न्यूक्लियस ही है कि नहीं है, सबसे पहले तो इसके आधार पर डिवाइड करते हैं कि यूकैरियोट्स है कि प्रोकैरियोट्स है। तो प्रोकैरियोट में क्या आ गया, बैक्टीरिया वगैरह आ गया। तो बैक्टीरिया में क्या है, डीएनए आरएनए ये सब तो है, उसमें प्रोटीन तो है, लेकिन वो न्यूक्लियस के अंदर नहीं है, सेल के अंदर फ्रीली है, फ्री रूप से फैले हुए हैं। प्रोकैरियोट्स में न्यूक्लियस है ही नहीं, ठीक है। यूकैरियोट्स में क्या है कि एक वेल डिफाइंड सारे फीचर से लैस एक न्यूक्लियस है, ठीक है। ह्यूमन क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज, क्रोमोसोम में तमाम तरह की समस्याएं आ जाती हैं तो बच्चों में भी वो समस्याएं रिफ्लेक्ट होती हैं, ठीक है ना। जीन्स एंड डिजीज, जीन्स में कुछ प्रॉब्लम आ जाए तो कोई तरह तरह के रोग भी हो जाते हैं। तो ये सब तो बेसिक यूनिट है ना। डीएनए जीन शरीर का जो फंडामेंटल फंक्शन है वहाँ से स्टार्ट होता है, तो उसमें खराबी आएगी तो हमारे शरीर में भी खराबी जरूर आएगी, वो दिखेगी। तो वही सब चीज़ों का इसमें अध्ययन करेंगे हम। यूजेनिक्स, जेनेटिक इंजीनियरिंग, नाम सुना ही होंगे आपने। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग क्या है, रिकॉम्बिनेशन क्या है, जीन क्लोनिंग क्या है, एक जीन से कई जीन कैसे बना देंगे, जीन क्लोनिंग में आएगा। क्लोनिंग मतलब एक चीज़ से कई चीज़ बना देना, तो यहाँ पे जीन की बात हो रही है, जीन क्लोनिंग की। अच्छा, सेक्शन में जो तीसरा पार्ट है evolution and systematics, theories of evolution. Evolution हुआ है, तमाम तरह के वैज्ञानिक थ्योरीज दिए होंगे। वैज्ञानिक हमेशा हर चीज़ का, हर युग में किसी न किसी चीज़ का थ्योरी देते हैं, एक से ज़्यादा वैज्ञानिक थ्योरी देंगे, ठीक है। समय के साथ वो थ्योरी टेस्ट होगा, समय के साथ अन्य जो पीढ़ियाँ जो हैं, अन्य पीढ़ियों के वैज्ञानिक उस पुराने थ्योरी को टेस्ट करेंगे। ऐसे टेस्ट करते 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 तो मालूम होगा कि हाँ जो फलां साइंटिस्ट है उनकी थ्योरी सही है, इनको कई लोगों ने टेस्ट में सही पाया है, तो वही थ्योरी बाद में प्रिंसिपल बन जाता है, ठीक है। थ्योरी होता है, बाद में प्रिंसिपल बन जाता है, पक्का हो जाता है, तो बोलते हैं प्रिंसिपल बन गया। तो तमाम जो थ्योरीज हैं उनको समझेंगे हम जो दिए गए थे एवोल्यूशन के संदर्भ में, ठीक है। Sources and nature of organic variation, natural selection, nature कैसे किसी चीज़ को सेलेक्ट करती है। हार्डी विनबर्ग लॉ, हार्डी नाम के साइंटिस्ट ने लॉ दिया था, हार्डी विनबर्ग लॉ हो गया। Cryptic and chromatic colouration, mimicry, isolating mechanism and their role, insular part, insular parts, ये क्या है देखना पड़ेगा। Concept of species and sub species, principles of taxonomy, zoological nomenclature होता है ना, international union of zoological nomenclature, international code, कैसे किसी organism को अलग अलग नामकरण करते हैं। एक होता है ना ये एक तो ये सब चीज़ें देखेंगे इसमें सेक्शन ए में। सेक्शन बी में जैसा कि मैंने बताया, सेक्शन ए में सेल्स और सेक्शन बी में सेल के अंदर क्या-क्या घटनाएँ हो रही हैं उसको समझेंगे। तो उसमें क्या है, बायोकेमिस्ट्री, फिजियोलॉजी, डेवलपमेंटल बायोलॉजी। तो बायोकेमिस्ट्री में क्या है, बायोकेमिस्ट्री में जो, आ, जो बायोमॉलिक्यूल्स हैं, बायोमॉलिक्यूल में क्या होगा, कार्बोहाइड्रेट हो गया, लिपिड हो गया, प्रोटीन हो गया, इनका केमिस्ट्री क्या है, ठीक है, इसको देखेंगे बायोकेमिस्ट्री। इसमें संरचना पर देखेंगे, कार्बोहाइड्रेट कितने तरह के होते हैं उनका स्ट्रक्चर, लिपिड कितने तरह के होते हैं उनका स्ट्रक्चर, ठीक है, ये सब चीज़ देखेंगे। उसके बाद सेल के अंदर क्रेब्स साइकिल चल रहा है, ग्लाइकोलिसिस हो रही है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। ऑक्सीडेशन मतलब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, रिडक्शन मतलब गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो ये सब चीज़ें चलती रहती हैं जो केमिकल प्रोसेस है सेल के अंदर चलता रहता है। Energy conservation and release, A T P C, A M P cycle, कई तरह के एंजाइम्स हैं, एंजाइम किस तरह से फंक्शन करते हैं, सब देखेंगे बायोकेमिस्ट्री में। फिजियोलॉजी में with special reference to mammals only, ठीक है, हमारे में ही बात करेगा, हमारे और बाकी जो भी जो भी मैमल्स हैं उनकी केवल बात करेगा, सारे organism में बात नहीं कर रहा है फिजियोलॉजी की। और मैमल्स में ही बेसिकली ह्यूमन को बेस बना के चलेंगे हम। तो कंपोजिशन ऑफ ब्लड, खून, ठीक है, ब्लड ग्रुप किस तरह से हैं, ए बी, ए बी ओ, ये सब ब्लड ग्रुप होते हैं ना हमारे में। Agglutination, oxygen, carbon dioxide transport, haemoglobin, RBC के अंदर हीमोग्लोबिन होता है, खून के अंदर क्या रहेगा, खून के अंदर रहेगा आपका आरबीसी, आरबीसी के अंदर क्या रहेगा, हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो ये सब चीज़ें कैसे हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन बाइंड करता है, कैसे रिलीज होता है, सब सब समझेंगे। कैसे आरबीसी के अंदर बाहर सी ओ टू और ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट होता है, वो सब समझेंगे। ये सब समझ गए आप। थर्मो रेगुलेशन कैसे होता है शरीर में, मौसम में ठंडापन आ गया, बरसात हो गया, जाड़ा हो गया, गर्मी हो गया, तो हमारा शरीर कैसे रेगुलेट करता है उसको थर्मो रेगुलेशन में समझेंगे। नर्व इम्पल्स कंडक्शन, हमारे शरीर के अंदर जो न्यूरॉन्स हैं वो उनका एक सिग्नल होता है, सिग्नल कैसे कंडक्ट कर रहा है शरीर में, वो सब चीज़ समझेंगे। ट्रांसमिशन कैसे हो रहा है दो नर्व के अक्रॉस, सिनेप्स के अक्रॉस, न्यूरोट्रांसमीटर्स क्या हैं, विजन, हमारी आँख कैसे काम कर रही है, सुनना सुनना कैसे हो रहा है, हमारी नाक कैसे काम कर रही है, कितने तरह के मसल्स हैं, पाचन कैसे हो रहा है, पाचन के बाद उसका एब्जॉर्प्शन कैसे हो रहा है शरीर के अंदर, कार्बोहाइड्रेट, फैट, न्यूक्लिक एसिड, ये सब चीज़ों का कैसे एब्जॉर्प्शन हो रहा है और पाचन हो रहा है। Control of secretion of digestive juice, पाचन कैसे होगा, डाइजेस्टिव जूस कुछ निकलेंगे शरीर के अंदर तभी तो। बैलेंस डाइट क्या है, हमारे खाने का क्या आइडियल एक डाइट होना चाहिए, स्टेरॉयड क्या है, प्रोटीन, पेप्टाइड, अमीनो एसिड, ये सब क्या है, ये सब चीज़ समझेंगे डेवलपमेंट बायोलॉजी में।
हमारे जन्म से पहले एक ओवम हो गया, एक आपका अपना एग हो, सॉरी एक ओवम हो गया, एक स्पर्म हो गया, ये दोनों मिलेंगे बन जाएगा जाइगोट। जाइगोट से फिर भ्रूणीय अवस्था शुरू होगी। जाइगोट आपका सिंगल सेल का स्ट्रक्चर हो गया, उसका डिवीजन हो गया, दो सेल बनेगा, उसका डिवीजन होगा चार बनेगा, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, ऐसे करते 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 तो फिर हमारा जन्म हो जाता है, जिसमें कि दो चार आठ के जगह पर करोड़ों अरबों सेल्स हैं। समझ गए आप? तो ये सब चीज़ किसमें देखेंगे हम लोग? डेवलपमेंटल बायोलॉजी में देखेंगे। तो ये रहा पूरा syllabus आपके सामने। तो दोस्तों आज मैं ज़्यादा पुश नहीं करूँगा आपको, आ, इतना हो गया। अब अगले लेक्चर से हम अच्छे से स्टार्ट करेंगे। कहाँ से स्टार्ट करेंगे? पेपर वन के सेक्शन ए से, नॉन कॉर्डेटा अनकॉर्डेटा। उसमें हम, आ, उसमें भी पहले से स्टार्ट करते हैं जनरल सर्वे। जनरल सर्वे में क्या देखेंगे? Classification and inter relationship of various phyla. जो कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट जो organism हैं उसमें तमाम तरह के फाइलम्स है, वो तमाम फाइलम्स में डिवाइडेड हैं। उन फाइलम का अपना अपना क्या फीचर्स है और उन फाइलम के बीच में आपसी क्या संबंध है, इसको हम समझेंगे। देखिए मेरा लिखावट जो होगी zoology बॉटनी में वो इंग्लिश में ही रहेगी, हिंदी में नहीं लिखूंगा, बहुत रेयर केस में ज़रूरत होगा तो हिंदी में लिख दूंगा, लेकिन बोलूँगा हिंदी में ही। हिंदी इंग्लिश दोनों शब्दों का इस्तेमाल करते हुए, लेकिन जो बेस रहेगा वो हिंदी में ही बोलूँगा, ठीक है, ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। आ, लेकिन लिखावट इंग्लिश में रहेगी, ठीक है। मैं खुद भी इंग्लिश में ही लिखता हूँ मेंस में, तो और हिंदी में नहीं पढ़ा हूँ मैं कभी, आ, पढ़ा होऊंगा हाई स्कूल लेवल तक, उसके बाद तो सारा इंग्लिश में ही। अब देखिए क्या है ना कि अगर वेद पुराण को छोड़ दिया जाए जो कि हमारे अपने ग्रंथ हैं, तो बाकी जो सब्जेक्ट हैं और ख़ासकर साइंस सब्जेक्ट, इनका जो बेसिक जो आइडिया जो लिया जाता है वो तो फॉरेन राइटर से ही लिया जाता है। कोई भी टीचर है देश के अंदर, कोई भी अध्यापक है, कोई भी स्कॉलर है इन सब सब्जेक्ट्स का, तो वो तो फॉरेन राइटर का किताब पढ़ कर ही आगे अपना बढ़ता है, ठीक है। तो बेस मटेरियल तो वही है, उसी में से अपना पढ़ पढ़ के समझ समझ के हम इंडियंस लोग अपने किताबें लिखते हैं। और आप तो जानते ही हैं कि ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन में हिंदी मीडियम के लिखी किताबें सब चलती ही नहीं हैं साइंस में, ठीक है, सब इंग्लिश मीडियम के ही। अब चाहे इंडियन राइटर हो चाहे फॉरेन राइटर हो, इंग्लिश में ही लिखते हैं तो, लेकिन जो फंडामेंटल आइडिया है वो फॉरेन राइटर्स का ही है, तो हिंदी में लिखने का कोई मतलब नहीं बनता है, इंग्लिश में ही समझेंगे। हाँ, समझना ज़रूरी पहले है, जैसा कि बताया मैंने आपको, मेंस में समझना ज़रूरी है, और समझेंगे तो अपने मदर टंग में, लेकिन वर्ड्स जो रहेंगे, जो टर्म्स रहेंगे साइंटिफिक, जो उसका कॉन्सेप्ट रहेगा, वो सब इंग्लिश में ही लिखा रहूँगा मैं। तो अगले लेक्चर से स्टार्ट करेंगे जनरल सर्वे, ठीक है। तो आप आज का कैसा लगा, क्या डाउट है syllabus में, आपको थीम बता दिए ना मैंने आपको, थीम पकड़े रहिए, थीम पकड़े रहेंगे तो बेहद आसान हो जाएगा। तो अगले लेक्चर से स्टार्ट करते हैं, तब तक के लिए थैंक यू।